संस्कार को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। संस्कार को दो तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। एक तो संस्कार का जो मुख्य मतलब होता है वो होता है धर्म विधि या धार्मिक अनुष्ठान, यानी कि कोई भी धार्मिक अनुष्ठान होता है तो उसको संस्कार कहा जाता है। यानी कि जैसे किसी का जन्म होता है तो उस समय कुछ संस्कार किए जाते हैं, और जब कोई गर्भ धारण करती है महिला तब कुछ संस्कार होते हैं, कुछ धार्मिक विधि होती हैं। तो इस तरीके के जो संस्कार होते हैं उसको इंग्लिश में Sacrament कहते हैं, S C R A M E N T, sacrament. यानी कि संस्कार का शाब्दिक अर्थ है शुद्धता या पूर्णता प्राप्त करने के लिए परिष्कार। संस्कार में जीवन में गुणवत्ता, शुद्धता और स्थिरता लाने के लिए सभी गतिविधियां शामिल हैं। हिंदू परंपराओं के अनुसार गर्भाधान से लेकर मृत्यु तक 16 संस्कार होते हैं, यानी कि 16 तरीके के संस्कार किए जाते हैं बच्चे के जन्म से पहले से लेकर और मृत्यु तक। तो इसको आप Sacrament कहते हैं। एक आपने कई बार सुना होगा कि उसमें बहुत अच्छे संस्कार हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि उसके जो संस्कार हैं वो अच्छे से किए गए हैं, इसलिए उसका जो आचार व्यवहार है वो बहुत अच्छा है। तो उसको हिंदी में आप शिष्टाचार कह सकते हैं और इंग्लिश में आप मैनर्स कह सकते हैं। मैनर्स, मैनर्स का मतलब होता है कि उसको पता है कि उसको व्यवहार कैसा करना है, किसके साथ किस तरीके से पेश आना है, कैसे बातचीत करनी है, यानी कि जो अपना व्यवहार की नीति को जानता है तो उसको हम कहते हैं ये संस्कारी बच्चा है, यानी कि इसके संस्कार सारे अच्छे से हुए हैं तो इसमें शिष्टाचार है। तो उसको आप इंग्लिश में मैनर्स कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि संस्कार एक गंभीर और पवित्र समारोह था, तो आप कह सकते हैं the sacrament was a solemn and sacred ceremony.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।